हलो गाईज स्वागत है आज आज आपका हमारी निव वीडियो में आज की इस वीडियो में हम आपको ट्रेनेक्सा पांज सम्जी टेबलेट के बारे में बताएंगे जो कि मैं कलियोर्स कंपनी द्वारा बनाई जाती है यह एक फर्मसुटिकल कंपनी है तो गाईज आज हम आपको इस ट्रेनेक्सा टेबलेट के बारे में पूरी जानकारी देंगे तो इस वीडियो को आप पूरा देखिए और अगर आप हमारे चैनल नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करकर बेल आइकन जरूर प्रिस कर लिजिए जिससे आपको इस तरह की नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन जाती रहे और आपको नए नए दवाईयों के बारे में जानकारी मिलती रहे तो ट्रेनेक्सा जिसमें हमारा API अर्थात मेडिकामेंट्स जो प्रिजेंट है वो है ट्रेनेक्सणामिक एसिट्स टैबलेट आइप अर्थात या हमारी इंडियन फार्माकोपिया इंडिया में बनी हुई मेडिसीन है इसमें ट्रेनेक्सामिक एसिट्स प्रिजेंट होता है तो गाइज इसका उपयोग हम मेली महिलाओं में होने वाले मासिक धर्म के दोरान करते हैं अर्थात जब महिलाओं को मासिक धर्म हो रहा होता है तो रक्त श्राव अर्थात अगर उनको बलड जारी हो जाता है bleeding होने लगती है तो वहाँ अपर हम इसका mainly उपयोग करते हैं और इसका उपयोग हम इस तरह महिलाओं में संबंधित मासिक धर्म से भी करते हैं और जिन महिलाओं के अंदर जैसा की गर्भ में भी है अगर bleeding होने लगती है तब भी डाक्टर बच्ची रोकने के लिए इस टेबलेट का उपयोग करवाते हैं दूसरी भासा में कहूं तो इस टेबलेट का उपयोग आपके सरीर में होने वाली किसी भी प्रकार की bleeding में हम इसका उपयोग करते हैं जैसा की इसका उपयोग अगर operation के दौरान, surgery के दौरान बेगर bleeding ज़्यादा होने लगती है तब भी इस टेबलेट को देते हैं और इसका उपयोग हम अगर आपके नाक से खून आने लगता है जिसको एक बीमारी बोलते हैं जिसे बोलते हैं AP-Estatics यह एक बीमारी हो जाती हैं जिसमें व्यक्ति के नाक से खून आने लगता है तो वहाँ भी हम इस टेबलेट का उपयोग करवाते हैं अगर आपके सरीर में रक्त का थक्का नहीं बन रहा है ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हो रही है तब भी हम इसका उपयोग करवाते हैं और इसका उपयोग हम जिन वेक्तियों के दांत से खून आते हैं, डेंटल प्रॉब्लम रहती हैं, तो भी हम इसका उपयोग करवाते हैं, और किसी भी प्रकार की सर्जरी हो, अगर वहाँ पे ब्लीडिंग जादा हो रही है, तो वहाँ भी हम इसका उपयोग करवाते हैं, और आपे शरीर में आसमान ने श्तितियों में अगर रक्त का थक्का नहीं बन रहा है ब्लीडिंग हो रही है तो वहाँ भी हम इसका उपयोग करवाते हैं। और इसका उपयोग जैसा कि किसी वेक्तिका एक्सिडेंटल केस हो जाता है, तब भी अगर बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है, तब भी आप इस टेबिलेट का उपयोग कर सकते हैं, तो गाइज इस तरह इसका उपयोग हम मासिक धर्म में, या दूसरी भासा में कहूं से आने वाले खून में, आपके शरीर के बाहरी रूप से कहीं भी ब्लीडिंग हो रही है, तब भी हम इसका उपयोग करेंगे, तो गाइज हमें उम्मेद है कि आज कि इस वेडियो से आपको कुछ ना कुछ नया जानने को ज़रूर मिला होगा, अगर आप कुमारे चैनल प